हेलो दोस्तों, मैं Vikas Malik, आप कैसे हो? मैं उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों वेलकम है आपका एक और नई वीडियो में। लास्ट मैंने दो वीडियो डाली थी अर्मेनिया को लेके, तो काफ़ी लोगों के व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहे कि सर टोटल कॉस्ट बता दो कि भाई इंडिया से लेके और भाई अर्मेनिया जाने का कितना खर्च आ जाता है। अगर मान लो कि एजेंट का तो हर किसी को पता है भाई दो तीन लाख रुपए वो ले लेते हैं। अगर हम विदाउट एजेंट भी अप्लाई करें या भाई किसी एक ट्रस्टेड एजेंट से हम अगर काम करवाए तो मैक्सिमम खर्चा कितना आ जाता है अर्मेनिया जाने का, वो आप हमें बता दो, ठीक है। उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा और इसके बाद एक और वीडियो मैं पोस्ट कर दूंगा, उसमें ना मैं वर्क परमिट के बारे में भी बता दूंगा कि भाई वर्क परमिट का टोटल कितना खर्चा आता है, ठीक है। उसके लिए अलग वीडियो बना दूंगा। पहले इस वीडियो में मैं आपको बता देता हूँ भाई अर्मेनिया जाने का जो टोटल खर्च आता है ना, लगभग मोटा मोटा डेढ़ लाख रुपया आप मान लो, ठीक है। एक लाख बीस हज़ार से एक डेढ़ लाख के करीब का खर्चा आ जाता है, जिसमें मैं एजेंट की साइड से बता रहा हूँ, जिसमें अगर आप किसी अच्छे एजेंट से काम करवाते हैं तो वो डेढ़ लाख रुपया ले लेता है और इतना लगता है भी है। और एजेंट भाई अपनी बीस तीस हज़ार रुपये वो नहीं कमाएगा तो फ़ायदा क्या उसका, ठीक है। और इसमें एजेंट आपको क्या क्या चीज़ें प्रोवाइड करवाता है भाई, सबसे पहले तो वीज़ा, ठीक है। काफ़ी लोग बोलेंगे सर वीज़ा तो सात आठ हज़ार का आता है, वही सात आठ हज़ार का ही आता है, लेकिन अगर आपके डॉक्यूमेंट कंप्लीट नहीं होंगे ना तो वीज़ा रिजेक्ट भी हो जाता है, ठीक है। और एजेंट रिच की गारंटी लेता भाई, जब आप वहाँ पे पहुँच जाओगे तो पेमेंट लेता है, कुछ पेमेंट एडवांस भी ले लेता है काफ़ी एजेंट, ठीक है। वो जैसे आपको डील अच्छी लगे वैसे आप एजेंट के साथ डील कर सकते हो। टोटल खर्च लगभग डेढ़ लाख है, जिसमें आपको एजेंट जिसमें ए, एजेंट आपको भाई वीज़ा प्रोवाइड करवाएगा, इंश्योरेंस, ट्रैवल इंश्योरेंस होगा भाई आपका, होटल बुकिंग भी वो शो करवाता है, ठीक है। फ़्लाइट टिकट भी देता है, आने जाने के जो फ़्लाइट टिकट होते हैं ना वो भी एजेंट ही प्रोवाइड करवाएगा, डेढ़ लाख के अंदर ही होता है। और एक दो दिन का स्टे का भी वहाँ पे आपका प्रोवाइड करवा देता है। मान लो भाई अगर आपकी कोई वहाँ पे जानकारी है तो आप डायरेक्ट उनके पास जाकर रुक सकते हो, और अगर आपकी कोई जानकारी नहीं है ना तो एजेंट अपनी साइड से आपको भाई उसे डेढ़ लाख के अंदर ही है, एक दो तीन तीन चार दिन का आपको होटल या हॉस्टल प्रोवाइड करवा देते हैं। फूड आपका रहता है, अगर चार दिन भी एजेंट आपको होटल प्रोवाइड करवाता है तो आप अपना कोई अपार्टमेंट वगैरह या कुछ भी सर्च करके आप अपना वहाँ पे शिफ्ट हो सकते हो, क्योंकि एजेंट तो भाई दो तीन दिन का ही खर्चा देता है आपको वहाँ पे रहने का, खाने का तो आपको खुद ही करना होता है, ठीक है। ये खर्च आता है। और डेढ़ लाख से ज़्यादा नहीं आता, ठीक है। एक लाख बीस, एक लाख बीस हज़ार या डेढ़ लाख के आसपास का खर्चा हो जाता है। यही आपको एजेंट डॉक्यूमेंट देगा, इससे अलग आपका कोई खर्चा नहीं होता। अगर कोई एजेंट आपको ये बोले ना भाई अर्मेनिया जाने के लिए मेडिकल भी आपको करवाना होगा, तो मेडिकल की कोई नीड नहीं होती है, क्योंकि आप विजिट वीज़ा पे जाते हो भाई अर्मेनिया। और काफ़ी लोग ये बोलते हैं ना वर्क परमिट पे भेज रहे हैं, तो वो गलत है। वर्क परमिट की मैं अलग से बनाऊंगा वीडियो, वो आप देख लेना। इस वीडियो में मैंने आपको सिर्फ ये चीज़ें क्लियर करनी थी कि भाई इंडिया से अर्मेनिया जाने का टोटल खर्च कितना है, ठीक है। डेढ़ लाख से एक रुपया ऊपर नहीं लगता है। अगर किसी भाई को वैसे अप्लाई भी करवाना हो ना, या भाई जाना हो, या भाई जाने की सोच रहा हो, तो एक बार आप मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं भाई। आपको अच्छे एजेंट का नंबर, जो ट्रस्टेड एजेंट है, या भाई मैं खुद भी अप्लाई करवा दूंगा, इतना मुश्किल नहीं होता अर्मेनिया का वीज़ा, ठीक है। तो ये चीज़ थी, मुझे उम्मीद है भाई आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.